जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube channel में। और आपके घर के अंदर भी अशांति है, बरकत नहीं हो पा रही है, कोई काम बन नहीं पा रहा है, तो कहीं आपका मंदिर तो गलत नहीं है, कहीं आपका मंदिर तो गलत दिशा में नहीं रखा हुआ। क्या पता आपको मंदिर का ज्ञान सही से है कि नहीं है, इस बारे में आज चर्चा करेंगे और आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए, मंदिर हम हमें जो हमारे भारतीय संस्कृति है, सनातन संस्कृति है, उसमें जो हमारा जो मंदिर होता है वो पॉजिटिव एनर्जी को बनाने का कारक होता है। यानी कि हम उसके अंदर पूजा पाठ इत्यादि करते हैं और अपने आप को एनर्जाइज करते हैं। अगर वो गलत क्षेत्र में अगर आप उस मंदिर को स्थापित करते हैं तो वो एनर्जी नेगेटिव एनर्जी में तब्दील हो जाती है, जिससे कि घर के अंदर अशांति का माहौल ज़्यादा बन जाता है। इस इसलिए मंदिर सही दिशा में आपको रखना चाहिए। और मंदिर की गलत दिशा क्या है, सही दिशा क्या है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले गलत दिशा है। यदि आपने मंदिर, अधिकतर लोग जो करते हैं वो रसोई के बगल में मंदिर बना देते हैं, जो कि कतई गलत है। रसोई के अंदर या रसोई के बगल अगल बगल में आपको मंदिर नहीं बनाना है, क्योंकि रसोई के अंदर झूठे बर्तन होते हैं, गंदे बर्तन होते हैं, ये तो उसका जो विकार होता है मंदिर पे लगता है। इस और ऐसे में जिनके भी घर रसोई के बगल में मंदिर बना होता है उनके घर के अंदर शांति की कमी पाई गई है, इसलिए आपको मंदिर वहाँ से तुरंत हटा दे। यदि आपने सीढ़ियों के नीचे मंदिर बनाया है तो आपको धन बचत करने में बड़ी दिक्कतें होंगी, आपके ऊपर कर्जा हो जाएगा। कारण आप समझ ही नहीं पाएंगे कि मेरी दशा तो अच्छी चल रही है, मेरी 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 कुंडली में तो लोग गुरुजी ने राजयोग बताया लेकिन ऐसा तो दिख नहीं रहा। कारण आपका मंदिर सीढ़ियों में है, क्योंकि अगर आप मंदिर को सीढ़ियों में के नीचे बना देते हैं तो हमारे जब आने जाने वाले व्यक्तियों के पैर जो है मंदिर की तरफ आ जाते हैं, जो मंदिर का और देवी देवताओं का अपमान होता है। ऐसे में देवी देवता हमसे नाराज़ हो जाते हैं, हमसे रुष्ट हो जाते हैं, हमारी पूजा लग नहीं पाती है। इसलिए आप और हमारे घर के अंदर धन की बचत नहीं हो पाती है, धन से संबंधित हमें नुकसान थमने में नहीं आता है। इसलिए आपको मंदिर के सीढ़ियों के नीचे मंदिर नहीं बनाना। अगर है गलती कर रहे हो तो तुरंत हटा दे। शयन कक्ष के अंदर आपको मंदिर नहीं रखना है, याद रखिएगा। तीसरा ये सबसे बड़ी चीज़ है, अगर आप शयन कक्ष के अंदर मंदिर रखते हैं या बेडरूम के अंदर आपका मंदिर है तो पति पत्नी में और घर में परिवार सदस्य, पिता पुत्र, पुत्री माता में बहुत ज़्यादा अनबन रहेगी, कभी विचार मिल नहीं पाएंगे। उसका कारण क्या होता है, शयन कक्ष में मंदिर होना होता है। यदि आपके पास बहुत से ऐसे भी लोग होंगे जिनके पास एक ही रूम का मकान है, वो क्या करें, वो उनको क्या करना है कि मंदिर में एक पर्दा जरूर रखना है और पर्दा रात्रि को जब आप सोते हैं, जब भी विश्राम करते हैं तो वो पर्दा जरूर लगा दें। ऐसा करके आप शयन कक्ष में मंदिर रख सकते हैं और मंदिर दोष से बचाव हो जाएगा। अन्यथा आपको अगर आपके घर में आपके आ, मकान के अंदर दो रूम है या दो से अधिक रूम है तो शयन कक्ष से तुरंत ही मंदिर हटा दें, नहीं तो घर के अंदर परिवारों में लड़ाई झगड़ा द्वेष बना रहेगा। यदि चौथी चीज़ ये है कि यदि आपने बाथरूम के बगल में मंदिर बनाया है अगल बगल में, और आप सोच रहे हैं कि बाथरूम के मैंने तो बगल में ही बनाया, बाथरूम में थोड़ी ना बनाया है, लेकिन आप गलत सोच रहे हैं क्योंकि वास्तु शास्त्र के अनुसार उसे बिल्कुल गलत कहा गया है और ऐसे में घर के अंदर खुशहाली का प्रवेश नहीं हो पाता। मांगलिक कार्य ऐसे लोगों के घर में नहीं हो पाते जिनके बाथरूम के बाथरूम के अगल बगल में मंदिर होता है। अगर आपका है तो आपके घर के अंदर मांगलिक कार्य में रुकावट होगी, खुशहाली आने में रुक जाएगी। ऐसे में आपको बाथरूम के बगल से बिल्कुल मंदिर हटा देना है। चौथी चीज़ की अगर हम पांचवी चीज़ की अगर हम बात करें तो बेसमेंट में आपको मंदिर नहीं रखना है, वो भी वास्तु के अनुसार बिल्कुल गलत कहा है। जिन भी लोगों का मंदिर बेसमेंट के अंदर होता है उनके घर में अक्सर क्लेश होता है, या डाउन की ओर अगर आपका मंदिर मंदिर है तो आपको आपके घर में क्लेश रहेगा, आपके घर में हर बार त्यौहार में कुछ ना कुछ क्लेश हो जाएगा, कोई पर्व आएगा उसमें कोई ना कोई हादसा, कोई ना कोई आपके साथ में दुर्घटना, कोई ना कोई अशुभ अपशकुन होगा। उसका कारण क्या है कि आपने बेसमेंट में मंदिर बनाया। अगर आप ऐसी गलती कर रहे हैं तो उसको तुरंत हटा दें। अब बात कर लेते हैं, ये पांच जगह मैंने बताई, यहाँ पर अगर आप मंदिर रखते हैं तो आपको दिक्कत होगी, आपकी कुंडली में कितने भी बड़े राजयोग हैं वो नहीं बन पाएंगे। अब आपको सटीक जगह बताता हूँ। हमेशा मंदिर आप पूरब, उत्तर या ईशान कोण के अंदर रखेंगे तो आपके घर के अंदर सुख, संपदा, धन वृद्धि और बच्चों के अंदर प्रेम, बच्चों की ग्रोथ अच्छी रहेगी। इसलिए मंदिर को आपको पूर्व, उत्तर और ईशान कोण में रखना चाहिए। कैसा लगा ये कार्यक्रम? अगर ये कार्यक्रम आपको अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करें। मित्रों, मैं बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूं और डेली बनाता हूं और डेली ही बनाता रहूंगा, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आप किससे संबंधित वीडियो, हाँ, किससे संबंधित ज्ञान मुझसे चाहते हैं। जय माता दी।